कि हेलो गाइज वेलकम वेल्टू माई यूटूब चैनल हमने पिछले क्लास में हमें 6.2 के कुछ थियूरम को पढ़े थे आज आज हम उसके कुछ बच्चे हुए थियूरम को आज हम देखेंगे आए हम कुछ थियूरम को देखते हैं तो यहां पर देखना है हमें भूसपोर्सपोर्सपोर्णिगे यह एंगल्स रटले एंगल्स अल्टारिnd एक्सटेर एंगल्स औरader अज्थ और यह सब पीछले कलास में आपको पढ़ा दिये लेकिर आप यहां पे सब्सक्रेंगे हैं इस हम यह दो अपको कॉंगिश तो क्या होता है corresponding कोने का अर्थ होता है यह जो ट्रांसवर्सल लाइन है इसके एक साइट जो एंगिल्स है कोण 1,4,5 और 8 तो इनके बीच में क्या संबंद है यह हमें बात लाता है corresponding angles corresponding angles यह हमारा जो है कोड़ 1,4,5 और 8 तो कोड़ 1 और 5 यह मारा कहां लाया corresponding angles कर लाएगा तो किस्तरक यहार करने क्या trick है अगर यह इस लाइन Е सि दि लाइन वाला क्या अब यह क्या होगा जो ऊपर वाला क्योंद आ पडनिज्स, अफिर और नीचे नीचे वाला कॉर्ण तोर और सलाइन नुल मुखने टिवालहसर लाइन हो यानलम से आख आऒर दोंध से पडलाइन यंद्स पॉर्स निचे आओ Neato शाएटों को देखाएंगें कि इनके बिच में क्या समझत है अब दोकहला इस के ऑपरaturaला को यह सोब होगा को और स्वेश्डी के उपर ॉपर वाला कुझ मदेल एंगिल्सस धिसद्राइब यहां एक दिज्सार का और भी किप मैं होता है लेकिन रहा हम घ्री को होना है यहां 3 का अपोजिट 5 और 4 के अपोजिट 6 होगा यहां पर दिखाई दे रहा होगा कि यहां देखो कुण 3 और कुण 5 समारा क्या होगा अगर मालों के वार सवाल में अगर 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 आ गया ह। हम यहां से लिख सकते हैं कि A B A B A B पारलल C D इस तरह समें लिख सकते हैं मахि महें अगितने हैं अब यह कंदिसम अधो लेख को तो कि आन्थे से अरथ कि सुर्फ होता है बाहर का के पर अब यहां के देख इडिक बाहर Jam हो यहां पर आल्टरनेट काट रिवापो जी तो पुल वन और कॉंट से निए वह पर इसके वीप रिथ है यह बस यह अंदर का पाट आएगा और यह नाट पाहर दो इंटीर बतलाएगा अंदर का कॉंट और एक्सेरीर बताएगा बाहर के पोड़ाई ने बीच में क्या संब कि यहां पटर हम आइक को miami को कुणो का सं चून continuous मतलाब अंदर कर एक और की देखा कि आगे की मि कूणVA का सं महोता है ये डीक Запाट की एक मियों और को इसके अंदर के दो कोड़ों का सम हमारा सम ही यह बाहर वाला कौन होगा तो यहां पर तीस और पाइंटालीस हमारा हो जाएगा पच्छांतर डिडिडी यह क्या होगा पच्छांतर डिडी है हमारा यह कोड़ सी डीडी हमारा क्या होगा बाहर कोड़ कितना आजाएगा पच्छांतर डिडी तो अब देखो यह साथ प्रस्पोर्णिंग और अपस में इकॉल होते हैं और सब प्रस्पर्णिं इंगिल्स का अल्टरेंट इंट्रियर एंगिल्स परफियर आपस में इकॉल होते हैं और अब यहां के अगए एक है 180 यह खिली होता है अब कि तरह से होता है यह हम देखेंगे के पुरा टेंगे अगर एक इमेज के तरह से एक इमेज के थे रिफ जखो यही हम फिगर बनाते हैं यह पर लिखेंगे जैसे कि कौन 30, 45, 45 इस तरह करके लिखेंगे हम और यहां से पुरा किलियर हो जाएगा कि यह तीस तरह से सारे प्लिएर इकॉल हो रहे हैं यह हम आपको बताएंगे जखो एक दो पार्लाल लाइन हुआ एक इसको ट्रांसवर्सल लाइन काठ लिए एक इसको ट्रांसवर्सल लाइन मालो काठ लिए यहां पर अबर हम यह कोंड पाए तालिस ट्री तो देखो तो दूस्त पाए तालिस ट्री ले लिए तो यह कोंड के इतना लेंगे माल इसको चालिस लेंगे लेंग यह कितना लेंगे यह परम लाइक कर दोंग होसा इसके तो कितना करती है तुली हो जाएगा तो जब दो लाइन दुसरे पाब करती एंट उनक्णा शरुत नगाखा हो तो यह 140 तो यह 140 ट्यूडी हो जाएगा और यह उसी तरह से शिख्षा ज्यूवूब कोड़ से यह क्या हो जाएगा हमारा चालिश चालिस यह हो जाएगा और यहां पर देखो यह हमारा सिख्साभी मूव पूर्ट से क्या होता है जब दो लाइन दुसरे को इंटरसेप्ट करती हैं तो उनके आमने सामने का पॉर्ण आपस में बराबद होते हैं तो यहां पर सब्सक्राइब हो जाएगा और देखो यह चालिस तो यह हमारा आपना हो जाएगा अल्टरेंट इंदीर एंगिल से चालिस टीडी और सिख्साभी मूव पूर्ट से यह लिए हमारा जरूर्ट इक्वाल ही होगा देखो यहां पर देखो इसके सामने यहां पर वोन यहीमा है चालिस टीडी हां आप और यह पूर्ट फाइज यह हमारा कितना यहां है दोनों एक्वाल और 4-8 तो यहां पर एक्वाल होगा यहां सही एमीज के ठुझें यहाँ यहां पर सब इकॉल ही होगे इसी तर से यह सारी इंगिल्स आपस में इकॉल होंगे अब हमें देखना है अल्टरेट इंट्रियर एंगिल्स यहां पर देखो यहां पर दो आथा चाहं परमीन नायम देखो एक दो परिवार्पाइफ और यहां पर तो यहां सेविवन और सेवन यह और यह और यह लोग बना एकॉल है यहां पर यह परें अनता होता है यहां असली के यह करेंगे legacy एक सवासी ड्यूडी होगा देखो किस तरा से आसपस्ट हो रहा होगा आपको और पर इजह हो गया है है कि